शाहर ही नहीं पुरे विदर्बस हीद आसपड़ोस के क्षेत्रों में भी नाखपुर का मेडिकल अस्पताल सबसे बड़ा रुबनालय है इस अस्पताल पर एक बड़ी आवादी का भार है कोरोना काल में इस अस्पताल ने लोगों का भरपुर साथ दिया और आगे भी उम्मिदे बरकरार है लेकिन शनिवार को यहाँ बड़ा हाथसा होते होते टल गया यहाँ के लिक्विट ऑक्सिजन आपूरती टैंक की पाइपलाइन में लिकेज की खबरों ने फ्रशासनिक अमले को हैरान कर दिया अच्छी बात ये रही कि समय गवाय बिना महकमे ने मुस्तेदी के साथ रोगियों के लिए न सिर्फ ऑक्सिजन की आपूरती बहाल रखी बलकि लिकेज ठीक करने के लिए भी युद्द स्थर पर मशक्कत जारी रखी नतीजा सब कुछ सुखद रहा मगर इसी मगर को लेकर चिंता उबरी है चिंता इसलिए क्योंकि कोरोना संक्रमन की गती को देखते वए ऑक्सिजन आपूरती में किसी भी अस्पताल में व्यवधान खतरनाक साबित हो सकता है नाशिक में गत वर्ष 21 अप्रेल को जाकिर हुसन नगर पाली का अस्पताल में भगदर मज गई वह ऑक्सिजन टैंक से अचानाक ऑक्सिजन लीक होने लगी ऑक्सिजन के टैंकर से टंकी में रिफिल करते वक्त वॉल्व से लिकेच शुरू हुआ और देखते ही देखते पुरा अस्पताल परिसर धुआ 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 हो गया तावड तो विवस्था ठीक करने की कोशिश की गई लेकिन हाथसे ने 22 लोगों की जान ले ली कई लोगों की हालत काफी दिनों तक गंबिर बनी रही चिंता इसी तरह के हाथसों को लेकर है शनिवार को नाकपुर के मेडिकल अस्पताल के वाड क्रमांक एक में ऑक्सिजन की आपूरती बंध हो गई करिब चार घंटे तक सुधार कारिया चला तब जाकर लिकेज बंध हुआ गनीमत रही कि इस दोरान मरीजों को कोई परिशानी नहीं हुई क्योंकि अस्पताल प्रबंधन की और से जल्द ही जंबो ऑक्सिजन सिलेंडर की व्यवस्था कर दी गई वाड में उस समय दस से अधिक मरीज थे सतर्था के कारण मरीजों की जान पर आया संकट टल गया अन्यवी भागों में भी कोई परिशानी नहीं हुई क्योंकि मेडिकल परिसर में 3200 LPM का और शासके दंत चिकितसा महविद्याले के पास 3200 और 2000 LPM के 3 ऑक्सिजन प्लांट तयार किये गये है इसके अलावा वाट करमंग 24 के पीछे एक ऑक्सिजन प्लांट शुरू है मेडिकल ऑक्सिजन को एक बड़े से कैपसूल नूमा टैंकर में भरकर अस्पताल पहुचाया जाता है अस्पताल में इसे मरीजों तक पहुच रहे पाइप से जोड़ दिया जाता है चुकि हर अस्पताल में तो ये सुविदा होती नहीं है इस वज़त से अस्पतालों के लिए इस तरह के खास सिलेंडर बनाये जाते है इन सिलेंडरों में ऑक्सिजन भरी जाती है और इनको सीधे मरीज के बिस्तर के पास तक पहुचाया जाता है यहां अत्यादिक साउधानी बरतनी होती है लेकिन बताया जा रहा है कि ऑक्सिजन स्टोरेज टैंक के पास कोई सुरक्षा रक्षक नहीं था यहां से निकलने वाली ऑक्सिजन धीरे धीरे वही फैलने लगी थी मरम्मत कारिय पुरा होने तक टैंक के पास जमीन पर 6 इंच तक ऑक्सिजन फैल चुकी थी मरम्मत कारिय पुरा होने से रहत मिली हलाकि इस दवरान आदे घंटे से अधिक समय तक शटडाउन किया गया था यहां यह जानना ज़रूरी है कि सिलिंडर में भरकर आउक्सिजन को रखने की जरूरत क्यों दरसल हमारे शरीर को चलाएमान रहने के लिए जिस उरजा की जरूरत होती है वो हमारे शरीर में ही बनती है हम जो खाना खाते हैं वो हमारे शरीर में chemical reaction के तहट जलता है और हमें उससे उरजा मिलती है लेकिन जैसे किसी मौमती को जलने के लिए बहारी हवा की जरूरत होती है वैसे ही शरीर के अंदर भोजन को जलाने और उरजा पैदा करने के लिए हवा की जरूरत होती है और इसमें oxygen gas काम आती है लेकिन pure oxygen शरीर में chemical reaction को अचानक से तेज कर सकती है और इससे एक बार में ज्यादा उर्जा पैदा होने से शरीर के अंगों को नुकसान हो सकता है इससे बचने के लिए शरीर में mix oxygen जाती है जिसमें nitrogen की भी मातरा होती है nitrogen gas भोजन के जलने को डियंतरित रखती है और हवा में इसकी उपस्तिती लगभग 70% तक होती है जी हाँ, समय से पहले पैदा हुए बच्चे यानि pre-mature baby या coronavirus से ग्रस्ट लोगों को सास में extra या ज़ादा oxygen देने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि उनका level काफी नीचे चला जाता है बाहरी हवा में oxygen का जो ютर होता है उससे ज़्यादा oxygen ऐसे मरीजों को देने की जरूरत होती है पियर oxygen ऐसे मरीजों को ठीक करने या स्वस्ट स्थिति में पहुचाने के लिए जरूरी होती है हाला कि ऐसे मरिज़ों को भी जादा मात्रा नुकसान दे हो सकती है जहां तक ऑक्सिजन के स्टोर की बात है तो यह ध्यान अवश्यक हो जाता है कि उस जगह को जलने वाली चीजों से मुक्त होना चाहिए ऑक्सिजन स्टोर के आसपास कभी भी अलकोहल, सॉल्वेंट्स, पेट्रोलियम या पेपर आधी नहीं रखे जाने चाहिए खुली आख, चिंगारी, किसी जलने वाली चीज से पैदा होने वाली उश्मा, रेडियन्ट हीटर जैसे सामान स्टोर के आसपास नहीं होने चाहिए यहां तक की ऑक्सिजन टैंक का तापमान भी 125 फैरेनहेट से जादा नहीं होना चाहिए इसलिए हवा में मौझद ऑक्सिजन को फिल्टर करने के बाद मेडिकल ऑक्सिजन तयार की जाती है इस प्रोसेस को क्रायोजेनिक डेस्टिलेशन प्रोसेस कहा जाता है इसके बाद कई चरणों में हवा को कम्प्रेशन के जरिए मौलीक्यूलर एड्जॉर्बर से ट्रीट किया आया जाता है जिससे हवा में मौझद पानी के कन, कार्बन डायोकसाइट और हाइड्रो कार्बन अलग हो जाते है इसके बाद कम्प्रेस्ट हवा डिस्टिलेशन कॉलम में आती है यहाँ इसे प्लेट फिन हिट एक्स्चेंजर और एक्स्पेंशन टर्बाइन प्रक्रिया से ठंडा किया जाता है इसके बाद 150 degree centigrade पर इसे गर्म करके दिस्ट्रिल किया जाता है जानकारी के लिए बता दे कि मरीजों को जो oxygen दी जाती है वह 98% तक शुध होती है इस oxygen में कोई अशुधी नहीं होती जिसकारण मरीजों को इसे सांस के रूप में लेने में कोई तकलिफ नहीं होती oxygen plant में हवा से oxygen को अलग किया जाता है इसके लिए unique air separation की तकनीक के इस्टिमाल किया जाता है जिसके तहट पहले हवा को compress किया जाता है और फिर filter करके उसमें से सारी अशुधिया निकाल दी जाती है इसके बाद filter हुई हवा को ठंडा किया जाता है फिर इस हवा को distill किया जाता है ताकि oxygen को बाकी गैसों से अलग किया जा सके जिसके बाद oxygen liquid बन जाती है और इसी सित्य में ही उसे इखटा किया जाता है फिलहाल वर्तमान में इसे एक portable machine की द्वारा हवा से oxygen को अलग करके मरीज तक पहुचाया जाता है एक वयस को आराम करते वक्त भी 24 घंटे में करीब 550 लिटर शुद्ध oxygen की जरूरत होती है और मेहनत का काम या वर्जिश करने पर अधिक मातरा में oxygen चाहिए होती है एक स्वस्तव वयस के एक मिनट में 12 से 20 बार सांस लेता है यदि कोई व्यक्ति एक मिनट में 12 से कम या 20 से जादा बार सांस लेता है तो वहां किसी परेशानी से ग्रसित है एक स्वस्तव व्यक्ति के बलड में oxygen का saturation level 95 से 100 फिजदी के बीच होता है COVID-19 महामारी के दौर में अगर किसी व्यक्ति का oxygen level 92 से नीचे है तो उसकी हालत गंभीर है कोरोना आने के बाद से ही दुनिया भर की e-commerce websites पर portable oxygen can बीक रहे है भारत में भी ऐसे कई उतपात 500 से 3000 रुपे की range में मौजुद है कई can के साथ oxygen mask भी दिया जा रहा है ये portable oxygen can पीपर मिंट और साइटरस जैसे अलग-अलग flavor में भी मौजुद है हाला कि जानकार मानते है कि लोगों को तरो ताजा महसुस करने, तनाव कम करने, जूम कॉल से पहले उर्जावन होने के लिए ऐसे oxygen can का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए इन कैन को इस्तेमाल करने वाले लोगों ने कॉफी की सीरप के बज़ाए oxygen का पफ लेने की बात कई है लेकिन जानकार मानते है यह बहुत नुकसान देह हो सकता है भारत की medical oxygen की उत्पादन क्षमता 6400 मेट्रिक टन है और COVID-19 की भयावा स्थिति के मद्दे नजर देश में 15 अपरेल 2021 सक्थ medical oxygen की खपत 4795 मेट्रिक टन हो गई थी अचानक से बड़ी मांग के चलते oxygen की दूसरी लहर में कमी हो गई थी यह हकीकत है और हकीकत ये भी है कि भी बिन अस्पतालों में oxygen लिक होने से जानलेवा स्थिति बनाई है इसलिए जीवन के लिए जितना जरूरी oxygen है उतना ही जरूरी oxygen को बरकरार रखना है शरीर के अंधर भी और बाहर प्लांट में भी लापरवाही दोबारा मौका नहीं देती जीवन रक्षक oxygen ही जान ले लेता है इसलिए सावधान रहे जिम्मेदारी निभाने वाले से गंभिरता से ले चुक होने वाली घटनाओं की तरह दुसरी घटना नहों स्वस्त रहे स्वास्त रखे मौका नजागत भरा है कभी भी oxygen की जरूरत पढ़ सकती है इसे जाया नहोने दे फिर मिलेंगे एक नए खुलासे के साथ तब तक बने रहे हमारे साथ अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए जो देता है Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिटूट है जहाँ पर एरलाइन एं एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मनेजमेंट साथ ही यहाँ campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे benefits आप पास सकने है Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities Flywheel Aviation Academy, gives you a degree or diploma with a job Flywheel Aviation Academy, 365 Gali Nagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank Nagpur